हेलो नमस्कार, मेरा नाम है अविनाश और आप सभी का हमारे चैनल पे दोस्तों स्वागत है। इंडिया में लोगों ने Babar Azam को तब देखना शुरू किया, तब जाना उनके बारे में जब वो पाकिस्तान टीम के कप्तान बने और टीम इंडिया को टी ट्वेंटी विश्व कप में हराया था। लोगों ने थोड़ा सीरियसली लेना शुरू किया कि नहीं भाई, पाकिस्तान टीम भी कोई टीम है, देखो यार बहुत अच्छी टीम आ गई। लेकिन उसके बाद इस बंदे को इतना ज्यादा मेंटली टॉर्चर किया गया, इतना ज्यादा डिप्रेशन में धकेला गया, इतना ज्यादा एजेंडा चलाया गया कि आखिरकार इसने बोला राम राम भाई, हम तो अब निकल लिए। Babar Azam ने कप्तानी छोड़ दी है और लौट आया है ओल्ड पाकिस्तान, पहले वाला पाकिस्तान की टीम। अब घंटा कोई पाकिस्तान क्रिकेट टीम में इंटरेस्ट नहीं लेने वाला है। इंडियन को कोई जरूरत नहीं है भाई, कोई जरूरत नहीं है पाकिस्तान टीम की तरफ देखने का। जिसको आप Babar Azam, जिम बाबर और पता नहीं क्या क्या बोलते थे, अब किस पे इल्जाम डालोगे टी, टीम की हार का? Shan Masood is back as a test captain, Imad Wasim will be new T twenty captain, Mohammad Amir will be back, Kamran Akmal को बैटिंग कोच बनाया जाएगा, फील्डिंग कोच बनाया जाएगा। वाह वाह वाह, पाकिस्तान टीम का गोल्डन एरा वापस आ रहा है क्योंकि Babar Azam ने कप्तानी छोड़ दी है। अब पाकिस्तान की टीम ना एकदम स्टीवा वाली टीम हो जाएगी, बस मैच पे मैच जीतेंगे, वर्ल्ड कप पे वर्ल्ड कप जीतेंगे, ऐसे वर्ल्ड कप को ऐसे ऐसे उड़ाएंगे भाई, ऐसे ऐसे। Babar Azam ने अपने पूरे करियर में जब तक उन्होंने कप्तानी की 6202 रन बनाया, 58.2% विनिंग परसेंटेज है उनका एज ए कैप्टन के तौर पे, 15 सेंचुरी बनाई, 48 हाफ सेंचुरी बनाई, 134 मैचों में कप्तानी की, 70 प्लस उन्होंने मैचेस जिता कर दिए और फिर भी Babar Azam कप्तान के तौर पे बेकार है। Babar Azam की कप्तानी में पहली बार पाकिस्तान की टीम ने आईसीसी टूर्नामेंट टी ट्वेंटी में पहली बार टीम इंडिया को हराया, एशिया कप में भी हराया। तभी सब लोगों के लिए वाह बाबर, वाह बाबर, वाह बाबर, बाबर ऐसा है, बाबर वैसा है। Babar Azam ने सेमीफाइनल तक पहुंचाया, 302 रन्स बनाए उस, उस टी ट्वेंटी विश्व कप में, कोई क्रेडिट नहीं। उसके बाद Babar Azam ने अपनी टीम को टी ट्वेंटी विश्व कप के फाइनल में पहुंचाया, कोई क्रेडिट नहीं। श्रीलंका को श्रीलंका में व्हाइट वॉश किया, कोई क्रेडिट नहीं। लेकिन, लेकिन Babar Azam घटिया कप्तान है। क्यों? क्योंकि अब कामरान अकमल आएंगे, वो पाकिस्तान को एक नई ऊंचाइयों पर लेके जाएंगे। शान मसूद आएंगे, वो भी नई ऊंचाइयों पे लेके आएंगे। फिक्सर एरा is back. अब Babar Azam के जाने से, आ, कप्तानी छोड़ने से पाकिस्तान की टीम वर्ल्ड की नंबर 1 टीम होने वाली है भाई, जबरदस्त।
कोई बात नहीं है भाई, होता है। हमने पाकिस्तान टीम को इसलिए भी देखना शुरू किया था क्योंकि फेवरेट Babar Azam खेलते थे। घंटा अब मैं देखूंगा पाकिस्तान टीम को। Babar Azam जब तक रहेगा अपन सपोर्ट करेगा Babar Azam को। पाकिस्तान टीम से अपन को कोई लेना देना नहीं है भाई। Babar Azam के फैंस जितने भी, अगर तुम लोग पाकिस्तान टीम के सपोर्टर है, मैं आने वाले दिनों में आप लोगों को बहुत ज्यादा बुरा लगूंगा क्योंकि मेरा फेवरेट बल्लेबाज अब कप्तान नहीं रहा है। I am sorry to say, Pakistan team में Babar Azam के अलावा ऐसा कोई भी बंदा नहीं है जो जिनको मैं देख सकूं और अप्रिशिएट कर सकूं। I am sorry brother, Babar Azam, एक Babar Azam को तुम लोग संभाल नहीं पाए और ख्वाहिश है तुम लोगों का काश हमारे पास विराट कोहली जैसे बल्लेबाज होते। अजी घंटा तुम्हारे यहां पे विराट कोहली जैसा खिलाड़ी होता ना, लिटरली टीम से बाहर निकाल के उनको टमाटर बेचने पे मजबूर कर देते तुम लोग। I am sorry to से, एक स्टार प्लेयर तुम लोगों से संभलता नहीं है, एक प्लेयर नहीं संभलता है। विराट कोहली तुम क्या खाक है, खाक तुम संभालते हो उसको। Thank you भाई, thank you, thank you कि विराट कोहली जैसा इंसान इंडिया में पैदा हुआ, पाकिस्तान में नहीं हुआ। अब Babar Azam भाई thank you यार, कोई बात नहीं है, अब बल्ले से रन बनाइए और अपना मस्त खेलिए बिना कोई टेंशन का। मैंने डिप्रेस्ड Babar Azam को देखा है, बहुत बुरा लगा। मैं प्रे भी कर रहा था यार इतनी जाति ठीक नहीं है, क्या क्या नहीं किया इनके साथ। Zaka Ashraf ने प्राइवेट चैट्स लीक करवाए, जलील किया, सब कुछ किया है, सिर्फ इसलिए क्योंकि Babar Azam सेमीफाइनल में लेकर नहीं गए। तो तुम्हारा इससे पहले जितने कप्तान थे वो कौन सा लेकर गए थे, लेकिन किसी को भी उतने तरीके से जलील नहीं किया गया जितना Babar Azam को जलील किया गया। ऊपर वाला सब देख रहा है। जय हिंद, जय भारत।